नमस्कार स्वागेस तपाईलाई सिविल इंजिरिनिंग पावर यूटूब चैनल मारा आजगो वीडियो मा चाहिए आमे हेर न गई रेगोछू जग्गा नापी सम्बंधी को जानकारी मा एसमा धेरी कुष्चन हरू चाहिए आई रहेको हुँँच जस्ते की पाँच धूर मा कती आना हुँच पाँच धूर मा कती रोपनी हुँच दस धूर को चाहिए लंबाई चवड़ाई कती हुँच पाँच धूर मा घर बन चाहिए आज़ा हमे हेर ने चुएसमा हरा सभई को तक पाँए आज़ा कंसेप्ट बुझाई नित दीने चूर तिसमा घर बन चाहिए बंदयीना कती जगा चाहिए तक पाईले आफिली पनी कैल्कुलीट गरना सकनुँच तक पनी मा तक पाईले सिखाय दिने चू ठिक चा आमें वीडियो लाए स्टार्ट करो या यहना सकनूंच तपाएरो सवे भंदा पहला चाहिए बिघा को रहे को चा यहना यहना सकनूंच जगा नापी सम्मंदी जानकारी एक बिघा एक बिघा मा कती हुँँच एक बिघा मा तपाएले था चा 20 कठाऊंच एक बिघा मा 20 कठाऊंच एसले आमें वर्ग मीटर मा हेर्दा खेरी मीटर ए स्क्वाइर मा तपाएलाई 6772 60-62.63 मीटर ए स्क्वाइर चाहिए यह हुँँच मीटर ए स्क्वाइर मा हेर्दा वर्ग मीटर मा वर्ग फिट मा चाहिए हेर्दा खेरी 22009 से स्क्वार फीट चाहिए हो छ, ठीक छ, रोपनी मा धेरी जाना चाहिए चाहिए शाती यूर्ण सोदे हुँँँच, तो रोपनी मा चाहिए यू 13.31, मतलब 1 विघामा 13.31 रोपनी हो छ, एक विघामा 72009 से स्क्वार फीट हुँँच, र एक विघामा dennे अल्ण सथी चो हजार साथ से बहत्तरी पंट तिर सथी स्क्वाइर मीटर हुनचा ठीक चाहि आमी कठा को हेरो कठा मा कसो कसो हुनचर तपाइला है क्यालकुलेट गरना पने सिखाय दिनचु कि कसरी तपाइको घर मां यती जमीन छतेसमा चाहिं घर बन शाकी बन देना त्यो कती आना एक कठा मा कती हुँँचा 20 धूर हुँचा यो एक कठा मा तापाईले कती स्क्वाइर मीटर हुँचा 338.360 स्क्वाइर मीटर हुँचा ठीक छा एसे मा तापाईले एक कठा मा कती स्क्वाइर फीट हुँचा 36-45 स्क्वायर फिट हुन चाई यो चाहिं कठा को भयो अब चाहिं धूर को हे रो यो चाहिं धेरे इंपोर्टेंट रहे को चा कि एक धूर मा एक से 82.25 स्क्वायर फिट हुन चा ठीक चा यो तपाईले याद राखनू परने चा येई बाट तपाई सबई कन्भरजन गरना परने चा तपाईले रा सबई गरना सकनू चा तपाई घर बाटे बसी बसी बुज़न शकनू चा एक से 82.25 एक धूर मा कती हुन चा एक से 82.25 स्क्वायर फिट बर्ग फिट ठीक चा एक धूर मा 16.93 मीटरे स्क्वायर हुन चा अब धेरी जाना साथी अरू कमेंट मा सोदे उन उन चा कि एक धूर मा चाहे सर घर बन चा एक धूर बने को कती हो मले थाहे छे न क्ये हो यो एक धूर धेरे कुश्चा नरू आई रहां चा पान धूर मा मेरो घर बन चाकी बन दहीन अब हेरनू यो एक धूर छा मतलब 182.25 182.25 स्क्वायर फिट भने को 13 फिट लाई 14 फिट लाई गुन्ना गर्दा 14 इन्टू तेरा गर्णू उन चा भने 182 आऊँचा ठीक चा यो भायो कि 13 फिट लाउड़ाई भायो को लाउड़ाई लाई 14 इन्टू विर्थ या विर्थ तपाई लाउड़ाई रा चावड़ाई दुबई लिनू लाउड़ाई तेरा लिनू या चावड़ाई लिनू है ना यो दुबई मतलब एसको मतलब यो भयो कि 13 फिट चाहीं लंबाई भयको र 14 फिट चवराई भयको जुन जमीन हुँचा त्यो चाहीं के हुँचा एक धूर हुँचा बुजनुभो तेरा फिट लंबाई भयको तेरा फिट र 14 फिट चवराई भयको जमीन कती हुँचा एक धूर हुँँचा, बुद्नुब साती हैरू, अब यो जो एक धूर छा, अब आ गारी हामी बढ़ाओ, एक रोपनी, एक रोपनी मा कती हुँँचा, सोल्ला आना हुँचा, धेरे जाना हरू लेता काटमांडू तीरा जमीन चाहीं आना मा कुरा गरी रहे कुँँचा, तर पहाड माँनु भोल, माथी तिराउनु भोल बने यो हरू आना माँँचा, हैना, आना पैसा, दाम, रोपनी, यो हरू माँचा, आउना थाल चाहीं तर एक रोपनी मा कती हुँचा, सोल्ला आना हुँचा, यो याद राखनू अला र इस माँ केछा 64,20 र एक रोपनी मा कती हुँँछा 5.8.32 बर्ग मीटर हुँछा है न बर्ग मीटर हुँछा कती 5.8.72 र बर्ग फित कती हुँछा 5.004. rocket lotus विज्मुभ एक रोपनी माँ चोगण से 52.7. effectivement बर्ग फित हुँँचा त्यों तपाई आद राखनू स्कीन बने येए कंभर्जन तपाइलेई ठा लागद एक आना अना को कुड़ा गरदा खेरी तपाइलेई ठाच्यग एक रुपनी मा बहना सोला आना हुंच अभै एक आना मा कती हुं म olması चार स्कौारफिट हुण्छ रढ सोल्ला दाम हुण्छ ठीक चे एक रुपनिमा छल्ला आना हुण्छ रढ एक आना मा सोल्ला दाम हुण्छ यहाद राखनू पर्ने चे अब आन on the पांच धूर को कती आना हुन्च यो चाही मसंग कुष्चन आको थियो अब यहनों पांच धूर पहला निकालों पांच धूर कती छा अब यो पांच धूर निकालना को लागी एक धूर मा कती हुन्च एक धूर मा एक से बिरासी पॉइंट दूइपांच स्क्वार फिट हुन स्कुआरफ फिट छो ठीक चा मतलब यो अंद लीघ रखका मी किया ना सेगरें किसी आणा के स्कुआरफ फिट अंत स्क Agora किên पांदा यहूं यहो पांद उक्त फिट् 7र ना सेगरें थीच होलो एसना खालें रिकेट mess चाहिए 911.25 चाहिए 5 धूर को एती स्क्वाइर फिट छ रहा एस मा चाहिए एक आना मा कती हुँँच तीन से ब्यालीस स्क्वाइर फिट तीन से ब्यालीस ले डिभाइड गरी दि भागा गरी दिन हुँच बने एक पांच धूर मा 2.66 आना हुँच बुद्निमों साति रहे इसमा पांच धूर को कती हुँच यहरू तपाइले था चा पांच धूर को एती स्क्वाइर फिट हुँच बतलब पांच धूर कसे को जमीन चा बने पांच निस ब्यावूद्निमों निFS अ के स्क्वाइर फिट चाहिँच पांच धूर को कती रोपनी हुन्च तो जीरो पाइंट सोल्ल, पांच धूर को कती आना हुन्च तो डू फाइंट 6 साथी एसरी भागा गरे रा हैना, अब है न शकनूँच दस धूर एँटा कोईशन के सोध्या चा भने, दस धूर को कती लंबाई चोड़ाई हुन्च, यह धूर को लंबाई चोड़ाई भयो 14 इन्टु 13 भने 10 धूर को कती हुँँचे उटाई उटाई जीरो थपी दिने है ना यहां है न सकनुँचे तपायरू एसे हिमा एक से मतलब एक धूर को चाहिए 152.25 इन्टु 12 गरी दिने हैं तो 112.25 इन्टु 12 गर्नों भरने क्ये उन्चा 2018 2, 2.5 ठीक छा एती स्कायरू भयÈ ज़ाल थपी ने पहला एती स्कायरू भयो пожव उतना यही गोरा चा तपाय लाई 10 धूर आं 10 धूर मा एती भयो कती चे से बिरासी अठारा से 22.5 स्क्वाइर फीट ठीक चा बुझनू बनी तपायारू तो यही कुरा चा तपाया लाई है ना पाच धूर मा चाहे कती ओटा कोठा बन्च त्यो पनी कुछन मा उटा सोध्या चा साथी ले अब येलाई पनी मा बनी दियू अब तपाया लाई था चा प अब तपाय लाई है नू एकसे 282 मा यो काहा बाटल्या चू भने मान्नूस की यहीटा चौदा फिट लंबाई रा तेरा फिट चौडा आई भायो के यही उटा कोठा चा तेसको कती भाया लिए ले चौदा इंटू तेरा गर्दा एकसे 282 मतलब तेरा फिट लंबाई भाय यह स्यानों छाइना हैना यहस माँ पैसेज पनी तपायवे ले हाले हो ठीक चा अब तपाय बुजनुभो रहा एक हात मां कती हुँझा एक हात को कती हुँझा एक रोपनी माँ धर बन चा कि बंदी ना साथियरु सोदनूबाच यहा ने गते में Q bênसे 24 से 86 square feet घ्रक से 0, 7iß5 bak 1 ता पाइले थाके घ्रक से 94 square feet घ्रक साथ 24 square feet अधर 26 respective square feet based यांना सकनू छा एक रोपनीको कती चा 24 से 44 स्कॉयर फिट चार ना सक्षा किना बंद कना तपाई यो चाहिं था लाउनों भो की कशरी चाहिं यो देखो छा भने रहे शमाने टापाई चाहिं माझाले यो चाहिं चौबन से चिहतर ये स्क्वायर फिट भायो नियो साथ है रो चौबन से चिहतर ये स्क्वायर फिट में यहां बाटल लेचु भने एक से बिरासी पॉइंट दुई पांच गरनु यहां तिस बची तपाईले आउंचे एसको है न कती ओटा कोठा आरू चाहि तपाई बनाउन शक्नुँँँँचे एक से बिरासी पॉइंट दुई पांच भने को तपाईले एउटा कोठा को एरिया भायो ठीक्छा यहां चाहिए डिबाइड गर्या तपाइले आयाल चाहिए एक हाथ मा कती हुँँँछा 18 इंच बनेको तपाइले डेर फिट भायो ठीक्छा यो पनी कुरा बुजनू पने चाहिए अब यही सम्बंदी तपाइले यही कुरा हारू धेरी साथ हैरू कमेंट मा सोद्धे हुँ अब यही सम्बंदीू पनेको यही सम्बंदी तर्फाइले यहीं घूँँँखश यही सम्बंदीaja बुजनू, यही सम्बंदी तके अब तो आई हाल चा थे ना भुजनुब तपाई युग कुश्चन को एंसर तेसे गरी बीघा देखी आना मा कसरी कनभट गरने तो एक बीघा को एती स्क्वाइर फिट छ वने आना मा कनभट गर्दा खेरी एला एले डिभाइड गर दिने 342.25 ले डिभाइड गरनू भो वने एस 10,1,2,3,4 ओटा जीरो भज्योगी मा चार ओटा जीरो भ्योगी मा खेरी उले ट्रो आना मप मिल्डाई उले पकाशडाई अगरी ना मटना युटाaksजनकों हाले गर्द गर्दा थेयो फिट श उल्ंपनित मां तोacağız फिट्वाइड पक्ताई धूर हुन्छ न थूर हुन्छ ना मजाले यो बाटा तपाई चाहें डिभाइड गरे र wizard भागा गरे र तपाई निकालना सकनुछ कोनी ठूलो कुरा छैंना ला आये ना भने फेरी कमेंट गरनु अला मतापाईल धेरी कमेंट अरुमा याँ ले चु न सकनुछ एक धूर को कती हुन्च है ना मेरो जगा एती छ भने कती धूर कती कठा उन्च एक धूर मा कती मीटर लंबाई चौड़ाई हुन्च एक धूर मां कती मीटर houn चाे ह्वा सब चाइना हैीर। एक धूर मां कती मीटर ह्वा सब्सक्राइथ जो नुदर चाइना हो, एक धूर कसेले भने रहा चा बने तुछ एउटा होना सकते ना किना बने तापाईलाई लंबाई र चोड़ाई भायर धूर बने को हुँछ तेई भायर ये कुश्चन अरू धेरे आथियो त्यों मा तापाईलाई यो वीडियो को मार्फा तापाईलाई बुझाई दिये कि क पशरी चाहिए जगा नापी मा तापाईले चाहिए यो हेल्फ करने चाहिए ना केई को छुटे चाहिए न बने के रहा चाहिए भनने तापाईले चाहिए भने जीन स्क्राइब गर दिन होला रा वीडियो लाई लाइक गर दिन होला रा कमेंट गर भनो ला तपाले कस्तो लागे वीडियो थैंक्यू बेरी मच